हालो दोस्तों मैं चंद्रवान चंद्र विलोग में आपका स्वागत करता हूं और यह देखिए नर्मदा परकर्मा का आज हमारा छटा दिन है और आज हम यहां 22 नवंबर है जो कि 22 नवंबर को आज हमारी यह साथमे दिन की यात्रा शुरू होती है और यह मेरे पीछे अशर जबा गाहों के पास यह गड़पती जी का मंदिर है तो इस मंदिर में हमने आज रात को इष्ठे की आता और यहीं भोजन परशादी पाई थी तो चलते हैं आज हम अपनी आत्रा यहां से सुरू करते हैं और देखते हैं आज साम को तक हम कहां तक पहुंसते हैं और अभी यहां से बिमलेशोर जो है 180 किलोमेटर की दूरी पर है तो बने रहे और इस नर्मदा प्रक्यार्मा की और मुझसे अधिक से अधिक जानकारी में आपको देता रहूंगा तो चलिए चलते हैं नर्मदेहर और यह मंदर है मंदर मैंने आपको रात को पहले ब्लॉक में दिख हो चुकी है और अभी यहां से असर्वा जो है असर्वा से अक्कल कुगा जो है 15 कि दूरी पर है तो चलते हैं थोड़ा महां अगर नाश्ता बगरा बोजन पानी होता है तो वह नाश्ता करेंगे और नहीं बांकी का हम देखते हैं कि मोटल बगरा वैसे कि इस रोड़ पर तो अभी कम ही होटल ने जरा रहे हैं तो दोस्तों सुबह का समय है बहुत ही अच्छा लग रहा है इस नर्मदर पर करेंगे और यहां पर भी रात को मंदर पर करेंगे तरुचार-पांस लोग मेरे साथ है और एक ब्यक्ति तो ऐसा था कि नसे बास था और यात्रा कर रहा परकर्मा कर रहा था वह इतना विकट नसे में रहता था कि दारू भी ताथ और अलग जाता था हमारे साथ खाना भी नहीं घा था टाथ हम तो ऐसे ऐसे लोग भी परकर्मा देते हैं आध दोस्तों आप यह देख रहे हैं मेरे पीछे ये काली माता का मंदिर है और हम इस समय अकल कुगा में आए हुए हैं जहां यह काली माता का मंदिर है और हम जहां रात को अशरवास रुके हुए थे वहां से 15 किलोमेटर की राइड कर चुके हैं तो यह हमने यहां पहला अपना ब्रेक लिया है तो आपको मंदिर दिखाते हैं मं बहुत सुन्दर है और यह समय हम काली मंदर पर चलते हैं को पर चलते हैं तरह एंदर का चलते हैं इसके अंदर पिर बंका में करीब 15-20 मेड़े बिस्राम करने के बाद यहां से आगे के लिए रवाना होते हैं क्योंकि हमने यहां 15 किलोमीटर चलने के बाद ब्रेक लिया था और अभी कहीं देखते हैं कहीं नास्ता बगरा करेंगे कि हम दुकानों पर इसलिए नहीं जा रहा हैं दोस्तों नास्ता वास्ता करने के कहीं पर भी अगर कुछ लेते हैं तो दुकांदार हमसे पैसे नहीं लेते हैं तो हम तोसे यही करेंगे कि आगे जहां पर भी आश्रम हैं तो हम वहीं नास्ता बगरा करें खाना बगरा खाएं कि दुकंदार हम से कोई पैसे ही नहीं लेता है जहां राज को हम रुक्ये थे गणपती मंदर पे पाशापरा में वहां नेटवर्क की समस्या थी तो ना ही हम वीडियो एडिट करपाएं ना अपरोड करपाएं तो आज हमारी वीडियो नहीं आपाई देखें ने तो आज आगे कहीं देखेंगे चाहा है नेटवर्क की की समस्या में वहां पर हम अपना वीडियो अपलोड करदेंगे उसके लिए छमा चाहते हैं क्यांकि वीडियो तो मैं डेली डालूंगा लेकिन सिर्क यही बज़े है नेटवर्क की बज़े से हमारी वीडियो नहीं तो फो पाईगी दोस्तों देखें कब्री एक जगा पड़ती है सरवा से करीब 23 किलो मीटर आगे हमने वहां फोड़ा बिसराम किया था एक घंड़े करीब क्योंकि हमें इतने कब्रे भी सुखाई थे और वहां पर अन्य छेत्र चलता है तो वहां सिर्क मेरे अलबा और को ही नहीं था तो दादा में मेरे लिए खाना पनवाया और मैं अब तीयर ये भोजन है कि देलिए दोस्तों इस समय में है कवली गाउ में हूं और यहां पर एक अननी छेत्र चलता है है यहां रुटने की विवेश्था है खाने पीने की विवास्था है तूम्हा रुकाता मैंने दुपैर को बोजन भी यहीं किया है तो मैं आपको दिखाता ह यह किस तरह का मंदिर है कि मंदर है मंदिर दिखलाता हूं आपको रामदीब बाबा जो राजिस्थान में है में रामदीब रा मंदिर के महराज है यह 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 इस आसरम में यही संचालन करते हैं और यह बिटिया है कि नमें बिटिया दुहारा शीतल शीतल आप बाबा देव जी यह देव जी जी है यह दौनों ही यह यहां यह आपकी बेटी है ना यह इनकी नातनी है और यह यहीं पर इनका आसरम में रहते हैं और ये परिकरमारतियों के लिए खाने पीने की बेवस्ता करते हैं तो देखिए दोस्तों इस समय में अभी जिस आस्रम से चलाता एक किलोमीटर आगे चला होंगा तो देखिए ये बहिया एक्ष्टाल है यहां इन्होंना मेरे को आवाज देके बुलाया देखिए तो मेरे कोई इन्होंने एक चाय वगरा मैंने बिस्केट को मैं भी खाना खाके चला था लेकिन मैंने चाय पिया है और यह बहर भी है आपका सरनाम यह माहन जी है और इन्होंके आदर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और यह बहुत बहुत धन्यवाद तो आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद इतना सेवा भाव इस परक्रमा में देखा जाता है देखा गया है और देख रहा हूं इतना सेवा भाव कहीं पर भी नहीं है आप किसी भी पर भी जाओगे तो आपको खाना वेडरा सब उपलब करा दिया जाता है हाँ कुछ से एक जगा मेरे को ऐसी मिली थी जो कि बुकराटा से पहाड पर चरने से पहले वो आदिवासी लोग ते मैंने पूचाता कि इन लोगों नो मुझे पानी घ्यों नहीं दिया तो मैं एक इस्थानी निवासी थे जिन्होंने बोला था भाईया यह जो हैं आदिवासी लोग हैं यह डरते हैं और दूसरी बात ही होते ह गर्पे पुरुष लगडरा नहीं होता है तो यह जब अंग्यान आएगा तो उसके पास यह आने से बहुत दरते हैं तो इसलिए ऑनने पानी के लिए मना किया और पूरुष उते हैं घर पे तो कोई मना नहीं करते हैं बल्लिका शेवा वाव करते एं और खाना वोगडरा और अपने हाँ उनको सलाते भी हैं तो यह बात थी नहीं तो वाकी इस नर्मदा प्रक्रमा जैसा मैंने आदर और सम्मान जो प्रक्रमार्थियों को मिलता है वो मैंने किसी यात्रा में नहीं देखा है यहां से अभी साग्वारा जो है आठारा किलोमीटर की दुरी पर है जो कि गुजरात में लगता है है गुजरात में आता है साघ बार तो हम साघ बार पहुचेंगे तो गुजरात बीवेश और यह हमारा अग्रा से चलने के बाद ये पांच मां प्रडेस होगा इस चिसल पहले हमिने उत्तर प्रदेश से निकल के राजिस्तान में प्रवेश्ट किया राजिस्तान के बाद एंपी में प्रवेश्ट किया और फिर एंपी में प्रवेश्ट करने के बाद फिर महाराश्ट में प्रवेश्ट किया हम महाराश्ट के बाद हम गुजरात में प्रवेश्ट करने जा र महाराष्ट की सीमा पर आ चुकी है, महाराष्ट और गुजरात, तो यहां से हम अब गुजरात में प्रवेश कर जाएंगे, अभी मैं आपको देखलाता हूँ, यह जो आप ग्रीन होटिंग देख रहे हैं, यहां से महाराष्ट की सीमा खतम होती है, इससे आगे गुजरात चुके हैं और यह हमारी नर्मदा परकिर्मा यात्रा में यह पांशमा राज्य है गुजरात में एंट्री करते ही एक चीज अच्छी देखने को मिली है कि यहां से हमें जो रोड है और रोड काफी लंबा चौला है और बढ़िया रोड है महाराष्ट इसमें जो चल रहे थे वह रोड चोटा वीतार गड़े प्यवंद वाला रोड था अब यहां से अमें जो रोड मिला है तो इसमें साइगिल चलाने में और अच्छा लगेगा इस समय हम सागवारा में से होकर के गुजर रहे हैं और सागवारा से आगे पढ़ा प सुरू हो गई है इसलिए हमें पैदल उतर के चलना पल रहा है कि क्यांकि छोटी मोटी चड़ाई होती तो हम चल लेदे कम संग किलोमीट्रों में यह चलाई चलाई है और सागवारा से आगे अब यह पाढ़ सुरू हो चुके हैं और गेडिया वाला तक तो तो थेर अभी अभी पाढ़ में चलना है डेडिया वाला से आगे ही हमें पाढ़ में लेंगे जो अमने पाढ़ के चड़ाई करनी है हमको एक किलोमीट्र पहले आश्रम बताया गया, एक किलोमीटर आगे तो देखते हैं, आज हम नहीं सुर्ण करेंगे सागबारा से मैं करीब 2 किलो मीटर आगे एक आसरम है कोडवा गाउं में तो उस आसरम पर मैं आज इस्टे करूंगा करीब करीब आज मैंने 55 किलो मीटर साइकल चलाई है और उसमें भी काफी चडाई थी तो इदर मुझे अभी आगे भी और चाडाई है और पहाल भी चड़ना पड़ेगा और मैं आसरम दिखलाता हूँ आपको और हम इस तरफ से आए थे और ये सामने आसरम है एक मिनट और ये देखिए अंदर से मैं आसरम दिखलाता हूँ ये मंदिर है सामने यह उपर अभी हमारा सामन रखा हूँ और ये रुकेंगे और ये आसरम है इस मंदिर को ये संचागन करते हैं ये शरला बेन और ये फ्रूसिंग बावरा और ये यही रहते हैं तो बेन जी आप इस आसरम को कब से चला रही है संचागन करें सूरस से तो आप सेवा को यहां पर अच्छा उनके शेवा के शेवा के लिए हैं तो जो इसका संचागन करें सूरस से हैं तो तुमने अपनी साइकल लगा दी गई है और ये देखे ये काफी सुंदर मंदिर है ये एक बुजर्ग दमपत्ति है ये उनका सामान है वो आए है और ये मंदर है देव मोगरा माता जी का ये शर्षवती मा का ये शायद ये रामदेविराजी है साहिद रंग वली आसरम काफी सुंदर है और देखे अभी हमने बिस्तर इसलिए नहीं लगाया क्योंकि साम को आरती बगरा होगी यहां कुछ आरती में भी आते हैं भक्त तो हमें पता नहीं किस जगे खाली मिलेगी तो हम उस समय यह अपना यह लगा लेंगे यह हमने अपना लगेज यहां रख दिया है तो दोस्तों देखिए आज हमारी जो यात्रा सुरूर हुई थी वो असरवा कस्वे से हुई थी जहां गणपती जी का मंदिर था और वहां से करीब हम 55-50 किलोमेटर की राइड करके यहां सागवारा से 2 किलोमेटर आगे इस कोड़वा आश्रम पे आए हैं कोड़वा गाओं में तो आज हम यहीं बिश्राम करेंगे और यहीं भोजन करेंगे तो दोस्तो इस नर्मदा यात्रा का इस यात्रा से संबंदित जो भी वीडियो है मैं आपके लिए लाता रहूंगा तो दोस्तो यह मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो नर्मदा यात्रा का तो इस वीडियो को लाइक और सेयर और सस्क्राइब करना पिलीस पिलीस धन्यबाद और नर्मदा यात्रा से जुड़ी हुई आपको हर अपडेट मैं देता रहूंगा